What's up guys, Ayushman this side and welcome back to my YouTube channel. So आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पांच ऐसे इन डिमांड skills की जो कि आपको इस साल, आज से, अभी से सीखने चाहिए। एंड ये ऐसे skills है जो कि इस साल 2022 में ही बहुत ज़्यादा डिमांड में है। इनमें एक डिमांड सप्लाई गैप है, डिमांड बहुत ज़्यादा है, लोग चाहते हैं ऐसे स्किल लोग, बट सप्लाई नहीं है, इतने लोग है ही नहीं जिनके पास ये skills है। और ये ऐसे skills है जिनमें आप फ्रीलांस कर सकते हैं अगर आप एक स्टूडेंट है या फिर अगर आप एक प्रोफेशनल फ्रीलांसर बनना चाहते हैं। आप अपना खुद का बिजनेस या startup कर सकते हैं जिनमें इन skills का यूज़ हो, या फिर आप जॉब भी कर सकते हैं इन skills की मदद से, क्योंकि बहुत सारे एम्प्लॉयर्स इस वक्त ऐसे skills वाले लोग ढूंढ रहे हैं। एंड इस वीडियो में मैं आपको जितने भी skills बता रहा हूँ वो ऐसे skills है जो कि इस साल तो रेलेवेंट है ही है नो डाउट, बट ये आने वाले साल 2025 इवन आई थिंक 2030 तक रेलेवेंट रहेंगे, इनकी बहुत ज़्यादा डिमांड रहेगी। एंड अगर आप अभी से इन skills को सीखना स्टार्ट करते हैं, इनमें करियर बनाने की सोचते हैं, तो आप कुछ ही सालों में एक millionaire बन सकते हैं। एंड एक बार आप ये पूरी वीडियो देख लेते हैं एंड सारे skills के बारे में सुन लेते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आप इनमें से कौन सा स्किल सीखने के बारे में सोच रहे हैं। तो चलिए फिर बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं हमारे काउंटडाउन की ओर। बट मैं ये बोलूँगा कि इस लिस्ट का जो लास्ट स्किल है वो डेफिनेटली चेकआउट करना, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है। अगले 5-10 क्या आई थिंक 15-20 साल तक ये स्किल बहुत ज़्यादा डिमांड में रहने वाला है एंड सरप्राइजिंगली बहुत कम लोग इसके बारे में बात कर रहे हैं, तो वो ज़रूर देखना। So the first skill that you should learn in 2022 is blockchain development, and I think undoubtedly this is going to be the most in demand skill, not only this year but in the coming years also. And blockchain basically एक डिसेंट्रलाइज्ड एंड डिस्ट्रीब्यूटेड तरीका है इंफॉर्मेशन को स्टोर करने का, रिकॉर्ड करने का। एंड blockchain technology का इस्तेमाल सिर्फ cryptocurrencies के लिए नहीं हो रहा, बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट industries है, जैसे कि हेल्थ केयर हो गया, फाइनेंस हो गया, पॉलिटिक्स हो गया, जिनमें blockchain का यूज़ हो रहा है। एंड ऑब्वियसली इस blockchain technology के एडॉप्शन के लिए एंड इसको इंप्लीमेंट करने के लिए हमें ऐसे लोगों की ज़रूरत है जिनको blockchain डेवलपमेंट आती हो। इनफैक्ट blockchain technology पे जो टोटल एक्सपेंस है वो एस्टिमेट किया जा रहा है कि 2023 तक ही 16 बिलियन डॉलर्स का बन जाएगा। एंड एक blockchain डेवलपर बनने के लिए तीन बेसिक skills होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला है programming, दूसरा है डेटा स्ट्रक्चर्स एंड तीसरा है क्रिप्टोग्राफी। अगर आपको नहीं पता ये सब क्या होता है, डोंट वरी, आप ऑनलाइन सर्च करोगे यूट्यूब पे या कोई कोर्स ढूंढोगे, बहुत सारे कोर्सेज मिल जाएंगे जो कि आपको सिर्फ ये चीज़ें नहीं बल्कि पूरा blockchain डेवलपमेंट सिखाते हो। एंड इंडिया में इस वक्त एक blockchain डेवलपर की एवरेज सैलरी 15 लैक्स पर एनम है, और अगर आप थोड़े 3-4 साल काम करते हो एंड और experience गेन करते हो तो आपकी सैलरी ईजिली 50 लैक्स, 1 करोड़ या उससे ज़्यादा भी हो सकती है। सो मूविंग ऑन, जो दूसरा स्किल है जो आपको इस साल सीखना चाहिए वो है video editing, graphic designing and animation. And वैसे तो ये तीन अलग अलग skills है, बट फिर भी इस वीडियो के लिए मैंने इनको एक ही स्किल में कंबाइन किया हुआ है। एंड पिछले कुछ सालों में हम सभी ने देखा है कि डिजिटल कंटेंट कितना ज़्यादा बढ़ गया है, digital marketing कितनी ज़्यादा बढ़ गई है, इतने सारे कंटेंट क्रिएटर्स भी आ गए हैं एंड हम इतना ज़्यादा कंटेंट कंज्यूम करने लग गए हैं। एंड इसीलिए इन skills की बहुत ज़्यादा डिमांड बढ़ गई है, जो कि कोई वीडियो एडिट करके दे दे या एनिमेशंस बना दे या graphic designing करके दे दे। एंड ये skills बिलीव मी देखने में बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लगते हैं, बट मैं पर्सनल experience से कह रहा हूँ कि बिल्कुल मुश्किल नहीं है सीखना। हाँ, थोड़ा सा आपको एफर्ट डालना पड़ेगा, कंसिस्टेंटली आपको एफर्ट डाल के इस स्किल को सीखना पड़ेगा, बट ये सीखना मुश्किल नहीं है। और आप दो तीन हफ्ते में ही अपने आप को इतना स्किल अप कर सकते हैं कि आप छोटे मोटे बेसिक freelancing प्रोजेक्ट्स या लोगों के लिए काम करना शुरू करें एंड एक छोटा अमाउंट अर्न करना स्टार्ट कर रहे हैं। फिर ऑब्वियसली जैसे जैसे धीरे धीरे आपका experience बढ़ेगा, आपका स्किल लेवल बढ़ेगा एंड आपका क्वालिटी ऑफ वर्क इंप्रूव करता रहेगा, तो ऑब्वियसली आपकी जो इससे अर्निंग है, जो इनकम है, वो एक्सपोनेंशियली ग्रो करेगी। एंड जैसा कि मैंने कहा, डिजिटल कंटेंट इस वक्त बूम कर रहा है एंड हम लोग इस बूम के अभी स्टार्टिंग में हैं, तो अभी आने वाले सालों में ये बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है एंड इसीलिए इन skills की डिमांड भी बहुत ज़्यादा बढ़ेगी एंड ये बहुत अच्छा टाइम है इन skills को सीखने का। एंड गाइज, यहाँ पे मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि मैंने रिसेंटली अपना इंस्टाग्राम पेज लॉन्च किया है, तो वहाँ डेफिनेटली फॉलो कर लेना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलना। सो मूविंग ऑन, अब मैं आपको जिस स्किल के बारे में बताऊंगा उसके बारे में सुन के बहुत सारे कॉमर्स स्टूडेंट या नॉन इंजीनियरिंग स्टूडेंट सुन के शर्मा जाएंगे एंड स्किप करने लगेंगे, बट स्किप मत करना, आपके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। And this skill is programming, basic coding knowledge. And ये स्किल मेरा भी करता धरता है क्योंकि मैं एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ और ऑब्वियसली सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनने के लिए, काम करने के लिए आपको programming आनी चाहिए। एंड programming का बेसिकली मतलब होता है coding करना, किसी सॉफ्टवेयर के लिए या किसी भी चीज़ के लिए कोड लिखना। एंड आप ये किसी भी programming लैंग्वेज में लिख सकते हो, आप पाइथन में लिख सकते हो, जावा में लिख सकते हो, सी, सी प्लस प्लस में लिख सकते हो। एंड बहुत सारे इस वक्त अलग अलग programming लैंग्वेजेस आ रहे हैं जिनका भी यूज़ होता है। और हम सब ने पिछले कुछ सालों से एक टेक्नोलॉजिकल रेवोल्यूशन देखा है, एक डिजिटल शिफ्ट देखा है एंड आने वाले सालों में ये चीज़ बढ़ने ही वाली है, रुकने या कम होने नहीं वाली। एंड इस पूरे शिफ्ट में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्रोग्रामर्स का रहा है, जो कि उस technology को बनाते हैं, कोड करते हैं। सो ये एक ऐसा स्किल है जो कि आपको 2022 में आना ही आना चाहिए एंड आने वाले सालों में इसकी इंपॉर्टेंस और बढ़ती ही रहेगी, तो इससे आप भाग नहीं सकते। एंड एक बार आपको बेसिक programming आ गई ना, आपने ये स्किल सीख लिया, फिर आप बहुत सारी डिफरेंट एंड इनोवेटिव टेक्नोलॉजीज में काम कर सकते हैं। आप बिग डेटा में काम कर सकते हैं, आप डेटा साइंटिस्ट बन सकते हैं, आप क्लाउड कंप्यूटिंग कर सकते हैं, या फिर आप blockchain डेवलपमेंट के लिए भी programming जरूरत है। तो बहुत सारे एवेन्यूज है। And guys believe me, personal experience से कह रहा हूँ, programming सीखना बहुत ज़्यादा आसान है। वंस अगेन आपको बस थोड़ा एफर्ट डालना पड़ेगा, दिन का घंटा दो घंटा निकाल के सीखना पड़ेगा। ऑनलाइन बहुत सारे फ्री कोर्सेज अवेलेबल है, मैं यू-, मैं डिस्क्रिप्शन में कुछ लिंक्स भी डाल देता हूँ, आप उनको चेकआउट कर सकते हैं। तो आप programming completely free of cost घर बैठे बैठे आराम से सीख सकते हैं एंड बहुत आसान है सीखना। बट फिर भी अगर आपको programming में, technology में इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन आपको मार्केटिंग में इंटरेस्ट है, तो फिर आपको ये फोर्थ स्किल डेफिनेटली सीखना चाहिए। कौन सा? You guessed it right, digital marketing. And आप में से जिन लोगों को नहीं पता, digital marketing भी बेसिकली मार्केटिंग ही है, ब्रांड्स को प्रमोट करना, कंज्यूमर्स तक पहुंचाना। बस फ़र्क ये है कि ये सिर्फ डिजिटल मीडिया यूज़ करते हैं प्रमोशंस के लिए, मार्केटिंग के लिए। तो जहां हम ट्रेडिशनली ऑफलाइन तरीके देखते थे मार्केटिंग के, न्यूज़पेपर में या बिल बोर्ड्स या टीवी, नो डाउट ये अभी भी है, बट पहले सिर्फ इनके थ्रू मार्केटिंग होती थी।
अब digital marketing बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। आप इंस्टाग्राम स्क्रॉल कर रहे हैं, कोई ऐड आ गया, वो digital marketing है। आप फ्लिपकार्ट या अमेजोन पे कुछ खरीद रहे हैं एंड टॉप पे स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट्स आते हैं, वो भी digital marketing का पार्ट है। या आप कोई यूट्यूबर की कोई वीडियो देख रहे हैं एंड वो रैंडमली बीच में किसी प्रोडक्ट को या ब्रांड को शाउट आउट देते हैं, वो भी digital marketing का ही पार्ट है। एंड जैसे जैसे डिजिटल कंटेंट बढ़ रहा है, I think ये तीसरी बार इस वीडियो में बोल रहा हूँ, बट जैसे जैसे डिजिटल कंटेंट बढ़ रहा है वैसे वैसे digital marketing की डिमांड भी बढ़ रही है एंड इसलिए ऐसे लोगों की डिमांड बढ़ रही है जिनको digital marketing में कुछ एक्सपर्टीज हो या experience हो। एंड आप भी digital marketing ऑनलाइन यूट्यूब पे या कहीं भी कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट सीख सकते हैं। I don't think कोई पेड कोर्स करने की ज़रूरत है बेसिक सीखने के लिए। एंड then उसके बाद आप किसी एजेंसी में, किसी कंपनी में या startup में जो digital marketing करती हो उनमें आप काम कर सकते हैं, experience बिल्ड कर सकते हैं, इस काम को सीख सकते हैं एंड अपना नेटवर्क भी बना सकते हैं क्लाइंट्स के साथ। बट डेफिनेटली यहाँ आपकी थोड़ी क्रिएटिविटी लगेगी, थोड़ा दिमाग लगेगा, थोड़ा आपका experience भी इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि ये simply straight away online marketing नहीं है, यहाँ भी बहुत ही स्मार्ट एंड स्ट्रैटेजिक तरीकों से आपको मार्केटिंग करनी होती है। So the fifth and final skill जिसका मैंने कहा था कि ये डेफिनेटली सुनना, क्योंकि इसके बारे में बहुत कम लोग बात कर रहे हैं, बट सबको पता है आने वाले सालों में इसमें बहुत ज़्यादा बड़ा पोटेंशियल है। एंड अभी मैं आपको कोई एक स्पेसिफिक स्किल नहीं बताऊंगा, बल्कि एक ग्रुप ऑफ skills बताऊंगा, एक सॉर्ट ऑफ कैटेगरी बताऊंगा, जिनमें से आप कोई भी एक या दो स्किल सीख सकते हो आने वाले सालों में एक बहुत बड़ा इंपैक्ट क्रिएट करने के लिए, अपने लाइफ में भी एंड दूसरों की लाइफ में भी। एंड इन skills को मैं कैटेगराइज करूंगा एज Metaverse Technologies. एंड ये बेसिकली ऐसे skills है जिनको सीख के आप एक मेटावर्स बिल्ड कर सकते हो। एंड मेटावर्स के बारे में आप सबने सुना ही होगा, स्पेशली पिछले कुछ हफ्तों से। एंड मेटावर्स बेसिकली एक थ्री डी, एक डिजिटल वर्चुअल वर्ल्ड है, एक यूनिवर्स है जिसमें आप और मैं डिजिटल फॉर्म में एंटर कर सकते हैं। And even though everyone is saying कि metaverse is the next big thing, but ये बिग थिंग बनने में अभी बहुत टाइम लगेगा, पाँच दस पंद्रह बीस साल लगेंगे इसको मेन स्ट्रीम बनने में। ऐसा नहीं है कि एक दो साल में सब हो जाएगा। और अगर आप ऐसा कोई भी स्किल सीख लेते हैं, अपने आप को ऐसे स्किल अप कर लेते हैं कि आप एक मेटावर्स बिल्ड कर सके, तो आपका स्किल अगले पंद्रह बीस सालों के लिए तो एटलीस्ट रेलेवेंट रहने ही वाला है। एंड आप एक मेटावर्स बिल्ड करने के लिए, डेवलप करने के लिए बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट skills सीख सकते हैं। आप blockchain सीख सकते हैं, जो मैंने वीडियो में पहले भी बताया था, इसके लिए आपको programming आनी भी इंपॉर्टेंट है। आप ए आर वी आर सीख सकते हैं, जिनका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहने वाला है मेटावर्स में। आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में पढ़ सकते हैं, उसमें अपनी नॉलेज या अपनी experience बिल्ड कर सकते हैं। आप थ्री डी रिकंस्ट्रक्शन भी सीख सकते हैं, आप इंटरनेट ऑफ थिंग्स भी सीख सकते हैं, उसके बारे में जान सकते हैं। बहुत सारे skills है। एंड मैं सोच रहा हूँ कि मैं इस टॉपिक पे एक डिफरेंट वीडियो भी बनाऊंगा कि Metaverse Technologies सीखने के लिए या मेटावर्स में कंट्रीब्यूट करने के लिए कौन-कौन से skills है जो कि आप सीख सकते हो। सो इन शॉर्ट, जैसा कि मैंने कहा, ये कोई एक सिंगल स्किल नहीं है, बहुत सारे skills है जिनमें से कोई भी आप सीख सकते हो एंड मेटावर्स बिल्ड करने में कंट्रीब्यूट कर सकते हो। एंड ये मुझे बहुत ही ज़्यादा प्रॉमिसिंग फील लग रही है, क्योंकि एज I said पंद्रह बीस साल तक ये रेलेवेंट रहने वाला है, टाइम लगेगा एंड स्किल्ड लोगों की ज़रूरत है। एंड इसमें अगर आप अपने आप को अच्छा बना लेते हो एंड सीख लेते हो तो आप डेफिनेटली बहुत ज़्यादा डिमांड में रहोगे आने वाले साल एंड बहुत ज़्यादा पैसे तो कमाओगे ही, नो डाउट। सो इसी के साथ हम इस वीडियो के एंड में आ चुके हैं, बट वंस अगेन मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि अब आप कौन सा स्किल सीखने के बारे में सोच रहे हैं। एंड अगर आपकी वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो पे लाइक एंड इस चैनल पे सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you.